हिलो दोस्तों मैं स्वारों बलिक आप से भी गार टोपी की स्टेड में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज मैत की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं अगर समझ मैं है तो लाइक से जरू करिएगा अगर आपने दो कोशन देख लिए तो डियाई चैप्टर के अगर आप कैसा भी कोशन आता है आपके एकजाम में तो आप उसको कर लेंगे यह बहुत important है और आपके एकजाम में कोशन पूछे जा सकते हैं क्योंकि ALP technician के अगर बात कीज़े अभी जो आपका एकजाम होके गया है उसमें कोशन पूछे गए थे और उसमें कहीं mention नहीं था कि आपके D.I.C.B. कोशन आ सकता है तो आपके एकजाम में भी अगर ऐसा होता है तो आप उसको करके आएंगे छोड़के नहीं आएंगे क्योंकि 3-4 कोशन का एक ही कोशन ये पूछा जाता है ठीक है चलिए फिर स्टार्ट कर लेते हैं आज की वीडियो को सिनेमा देखने सम्मद्धित आदतो के बारे में एक सर्वेक्षन के आकड़े दिये गए हैं उनमें पहले इस्थम में परतियक नगर के उन दर्शको के परतिसतो को दर्साया गया है जो परतिसपताक। दो से कम फिल्में देखते हैं, ठीक है, दूसरे इस्थम में उन दर्सकों की कुल संक्या को दर्साया गया है, जो परती सप्ता 2 या 2 या अधिक फिल्में देखते हैं, तो मैं चीज गिले कर दो आपको, यहाँ पे 2 इस्थम दिये गए हैं, जो यह दो अलग-अलग डाटा दिये गए हैं, नगर A, B, C, D, E, E के 5 नगर हैं, और इनके 2 अलग-अलग डाटा दिये गए हैं, जो आपका पहला डाटा है, यह परसंटेज में हैं, और यह आपका नंबर्स में हैं, ठीक है, यह परसंटेज है सारी की सारी, यानि कि इस नगर में, ये नगर में, 60% ऐसे व्यक्ति हैं, ऐसे रहने वाले जो नागरिक हैं, जो 2 movie से, 2 film से कम देखते हैं, और 2400 ऐसे हैं, जो 2 और 2 से अधिक देखते हैं, तो अब आपको ये चीजे clear हो गई होगी, ये percentage में दे रखा हैं, और ये आपको दे रखा हैं, numbers म अब इसी से related आपके कैसे कैसे question पूछे जाएंगे, वो आप easily कर लेंगे, मैं आपको बता देता हूँ, जैसे पहला question आपे दिया गया है, नगर C में कितने दर्सक ऐसे हैं, जो 30 सब्ता 2 से कम फिल्में देखते हैं, देख लेते हैं आपे, C नगर पे चलते हैं, C नगर इसे कितने हैं, जो 2 और 2 से अधिक देखते हैं, वो हैं आपके 2400, अगर आप percentage में देखो, तो 2400 कितना होगा, 15% के एकवल होगा, 85% आपके कितने हो गए, जो 2 मूवी से कम देखते हैं, और तो बचे हुए 15 कितने होगे, वो 2 या 2 से अधिक देखते होगे, तो इसका आपको 15% की value मिल गई, 15% के एकवल अगर 2400 है, तो 85% के आप निकाली सकते हैं, तो चलिए, कैसे निकालते हैं, बहुत ही आसान है, 15% के एकवल आपको 2400 है, तो 85 की परसेंट के आपको value निकाल लिए हैं, तो 2400 को आप 15 से divide कर दीजे, और 85 से multiply कर दीजे, तो 2400 को आप 15 से divide देखते हैं, दो फिल्म से कम देखते हैं, ठीक है, तो right answer क्या हो जाएगा, 13600, यानि कि आपका option B is the right answer, ठीक है, तो आसा करता हूँ कि ये question तो आपको समझ में आ गया होगा, इस type के अगर question आपके exam में आएंगे, तो आप easily कर लेंगे, ठीक है, बट एक बार आपको पता हो लोग की संक्या सबसे कम है, तो देख लेते हैं, टेबल पे चलते हैं, तो यहाँ पर बिलकूर सापने जरा रहा है, कि B वाला जो है यह आपका 20% यहाँ पर यहाँ पर यहाँ जो दो से कम फिल्में देखते हैं, और 3000 टोटल आपके यह हैं, जो बचे हुए हैं, यानि कि 80% लोग 2 से अधिक फिल्म देखते हैं, तो इसका मतलब दोनों के दोनों ही आपके कम हैं, तो इसका मतलब B वाला जो नगर है, उसमें सबसे कम फिल्में देखी जाती है, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ओप्शन यानि कि C हो जाएगा राइट आंसर यानि कि नगर में फिल्में देखने वालों की सबसे अधिक संख्या कितनी हैं, तो ये भी हम देख लेते हैं टेबल में देख करके, तो दोस्तो टेबल में बिल्कुल साप नजर आ रहा हैं, कि आपका ये वाला जो नगर है, यानि कि नगर E, इसमें सबसे अधिक फिल्में देखने देखे जाने वाला है, यहाँ पे जो देखने वाले है, वो 8,000 है और बाकी में देखे आप सबसे कम कम है, ठीक है इधर भी देखे तो 75% है तो दोनों साइड में ही यह portion सबसे जादा कवर कर रहा है, तो यहाँ पे निकाल सकते हैं कि टोटल देखने वाले कितने हैं, ठीक है, तो यहाँ पे किसके एकवल यह है, यह है आपकी 25% की, 75% वो व्यक्ति हो गए जो 2 से कम फिल्म देखते हैं तो बचे वे 25% की वैल्यू आपकी यह हो जाएगी 8,000, तो यहाँ से आप का right answer हो जाएगा, तो ऐसे करते हूँ कि आपको यह question बिल्कुल भी hard नहीं लग रहे होंगे, और इस तरीकी के अगर question आपके exam में आते हैं, तो आप definitely उनको कर क्या हैंगे, ठीक है, तो right answer क्या हो जाएगा देख लेते हैं option, option B is the right answer, ठीक है चलिए, next और last वाला question देखते हैं, इस first question में, last वाला question है यह, वे दो नगर कौन से हैं, जहां फिल्मे देखने वालों की संक्या बराबर हैं तो यह तो आपको कैसे निकाल पाएंगे यह निकाल पाएंगे, मतलब सभी का data निकालने के तो देख लें तो बहुत यह आसाने यह भी निकालना, चलिए यहां पर देखें, बिल्कुल easy है, कोई hard नहीं है भई 60% दो से कम फिल्म देखने वाले हैं तो बचे 40% यह हो जाएंगे ठीक है, 40% की value यह पता है आप तो 100% की निकाल लेंगे तो आपको बिल्कुल इसी तरीके से निकालना है इसको 40 से भाग करना है और गुना 100 से कर देना है फिर यहां पर यह 20% है तो इसका मतलब बचे विए 3000 जो 80% हो जाएंगे 80 से divide करेंगे और multiply 100 से कर देंगे फिर यहां पर 85 है तो इसको divide करेंगे हम कितने से 15 से और गुना 100 से कर देंगे ठीक है, यहां पर 55 है तो इसको divide करेंगे हम किस से 45 से और गुना 100 से कर देंगे ठीक है, यह आपका 75 है तो इसको divide 25 से करेंगे जैसे अभी हमने किया है और इसको multiply 100 से कर देंगे तो देख लेते हैं मैंने सभी को इनकी multiply करके निकाल रखा है तो यहाँ पर आपका देखे ये निकल के आगए है ये आपका एक का निकल के आगए जैसे मैंने आपको बता था 2400 को divide करेंगे 400 multiply 100 से करेंगे तो 6000 आपका आजाएगा इसको भी ऐसी करेंगे 37500 आजाएगा इसको भी divide करेंगे तो 16000 आजाएगा इसको भी divide करेंगे तो ये भी 6000 आजाएगा और इसको divide करेंगे तो ये आपका आजाएगा 32000 तो यहाँ पर पूछे दो ऐसी नगर जो जिनमें equal संक्या है movie देखने वालों की, film देखने वालों की, तो वो कितने हैं, ये दोनों हो जाएंगे, इसमें भी 6000 ही, इसमें भी, यानि कि आपका A और D, A और D is the right answer, तो देख लेते हैं, किस option में ये like करता है, यानि कि आपका option हो जाएगा D, यानि कि A और D, कोई सा भी बोल सकते हैं, तो right answer आपका हो जाएगा D, ऐसा करता हूँ कि ये पहला question जो था, आपको समझ में आगया होगा, जितना time मुझे लगा है, क्योंकि एक तो screen को उपर नीचे करना पड़ता था, पूरी screen में ये सब कुछ adjust नहीं हो सकता, पहली बात, दूसरी बात मुझे साथ साथ में समझाना भी पढ़ रहा है, ठीक है, तो इतना time नहीं लगेगा, और ये सीधा सीधा आपका 3-4 marks का एक ही question आता है, तो इसको छोड़के मत आईएगा, अगर इसमें थोड़ा time भी लग रहा है, तो आप सोच के देखें कि इसमें 3-4 number आपको सीधे-सीधे मिल जाते हैं, ठीक है, तो आशा करता हूँ कि आपको इस समझ में आया होगा, एक और इसी तरीके का question देखते हैं, अलग type का, तो next आपका question है, इसको भी पढ़के देखते हैं, यह वर्त रेखा किसी company द्वारा 7 वर्सों में अर्जित लाब दरसाता है, वर्त रेखा का ध्यान पूर्वक अध्यन करें, और निमलिकित परसनों के उत्तर दीजें, तो यहाँ पर एक वर्त आपको जो दे रखा है, यह गोला जो आपको दे रखा है, सर्किल दे रखा है, इसमें आपको अलग-अलग यहर के, देखें, कब से स्टार्ट है, यहाँ साइड में देख सकते हैं, 91 से लेकर के, और आपका 97 तक दे रखा है, ठीक है, तो 91 देखिए, जैसे यहाँ पर दे रखा, 91 में आपका 42 डिग्री प्रोफिट सा, यह डिग्री में दे रखे वाली, तो इसमें कोई भी कनफ्यूज नहीं होना है, कि यह डिग्री में कैसे प्रोफिट हो सकता है, यह आपका जो दे रखा है, यह पूरा कितने का होगा, 360 डिग्री का, ठीक है, तो पूरा गोले आपका 60 degree का होगा तो ये distribute कर रख़ा है अलग-अलग year में अलग-अलग degree में ठीक है यानि कि इस पूरे गोले में 1991 में 42 degree profit रहा होगा 1992 में 24 degree रहा होगा 1993 में 42 degree रहा होगा तो इस तरीके से पूरे के पूरे दे रखा है 93, 94 में आपका 60 degree था, ठीक है 95 में 54 था, और 97 में, सोरी, 96 आपका इधार है, तो 96 में सबसे ज़्यादा था, 72 degree, और आपका 97 में आपका 66 degree, तो आपने ये पूरी गोला पढ़ लिया, और इसमें जितने भी data दिये गए है, वो भी आपने देख लिये, ठीक है, अब पढ़ते है कोशन के बारे में, ठीक है कोशन क्या दे रखा है, तो यहाँ पे पहला कोशन जो आपका दे रखा है, इसको पढ़ लेता है, यदि दिये गए सभी वर्सों में अरजित लाबों के योगफल का X परसेंट, यानि कि सभी एर मे जो लाब होए हैं, उसके योगफल, यानि कि उसका सम कर लेजे, और उसका परसेंटेज निकाले, X परसेंटेज निकाले, तो 1994 में अरजित लाब के बराबर है, तो X क्या होगा, तो यहाँ पे अगर मैं टोटल की बात करूँ, तो सभी का सम तो सीधा सीधा है, पूरे गोल आएगा, ठीक है, या फिर आपको बिल्कुल सीधा सीधा पता है, कि एक जो आपका ही गोला होता है, सर्किल होता है, इसका जो पूरा होता है, कितना होता है, 360 डिगरी होता है, तो आपको 360 का अगर यहाँ पे निकाला जाए, कितना X परसेंट, तो वो किसी यहर के बराबर ह देते हैं 1994 तो 1994 में देख लिए कितना है 1994 में आपका 60 डिग्री दे रखा है यानि कि मैं 360 डिग्री का X परसेंट निकालू X अपॉन 100 निकालू वो किसके एकवल आएगा 60 डिग्री का यहाँ तो यहाँ पे आप X की वेल्यू निकाल सकते हैं बहुत ही कैसे बहुत ही आसान है 360 डिग्री यानि कि टोटल सम बोला था ना कि सभी का सम निकालके उसका X परसेंट निकालना है सभी का सम कितना होगा 360 डिग्री इसका मैंने X निकाला और अपॉन में 100 किया की जब percentage निकालते तो divide करते हैं 100 से ठीक है तो यह कितना है 60 आ गया 60 degree 1994 के बराबर काता है 1994 के बराबर है तो 1994 में आपका 60 degree रखा था तो बस बहुत ही simple है आप इनकी cross multiply कर लीजे तो cross multiply होगा कितना होगा 60 into 100 होगा और यह x को हम यहां पर रख लेंगे एक side में और यह 360 से divide हो जाएगा तो x की value आपकी निकल के आजेगी सीधी सीधी तो 0 से 0 कर जाएगा 6 से 36 जाएगा 6 time तो 100 को हम डिवाइड करेंगे 6 से तो कितनी बार जाएगा देखे इसको आदा कर लीजे हम 50 हो जाएगा यहां पर इसको भी आदा करेंगे आपको यह अच्छे से समझ में आगया हो कोशन बिल्कुल भी कोई hard नहीं था ठीक है चलिए next question पर चलते हैं question number two में क्या बोल गया यदि वर्स 1997 में आए उसी वर्स के उसी वर्स किये गए वे यानि कि expenditure का पाँच गुना थी यानि कि जितना expenditure किया गया था यह 1997 में आए जो income हुई वो पाँच गुना थी तो वर्स 1991 में अरजित लाब का वर्स 1997 से 1997 में वे के साथ अनुपात था यह आपको अनुपात बताना है question को दुबारे से repeat कर देता हूँ अच्छे से समझ में आ जाएगा यदि वर्स 1997 में आए उसी वर्स किये गए वे का पाँच गुना थी यानि कि 1997 में जितना वे किया गया था वे मिन्स होता है expenditure किया गया था खर्चा किया गया था उसी वे के पात आपको बताना है कब कब का 1997 का तो आपको लेना है वे 1997 का आपको expenditure लेना है और 1991 का 1991 का आपको लाब लेना है ठीक है तो देख लेते हैं बहुत easy question बन जाएगा ये तो जैसे question में बोला गया है सबसे पहले वो लिख लेते हैं ठीक है यहाँ पे बोला गया वर्स 1997 में वे तो इसका मतलब लाब कितना हुआ, profit कितना हुआ, हमें 4x profit हो जाएगा न, जब इसको हम इसमें से minus करेंगे, profit बराबर क्या होता है, आपका income minus expenditure जब अम कर देते हैं, तो हमें profit मिलता है, ठीक है, सीधी-सी बात है, कोई इधर-ुदर की इसमें कुछ भी add नहीं है, तो आपका यह क्या आगया 4X जो है आपका profit है तो आप देख लेते हैं profit 1997 में कितना हुआ था तो दोस्तो 1997 में आपका profit था 66 degree तो जो आपका 4X आया यह 66 degree के equal हो जाएगा तो यह 4X आपका हो गया 66 degree के equal तो X की value आपके कितनी आजएगी यह आजएगा इसको आदा कर देंगे हो जाएगा यानि की 2 और इसको भी आदा कर देंगे हो जाएगा 33 तो X की value आपकी कितनी आगई 33 अपोन में 2 यह आपका आगया X की value ठीक है यानि की X की value का मतलब हो गया और यहाँ पे क्या पूछा गया वे और 1991 के lab के बीच में ratio पूछा गया है बिल्कुल भी confused मत हो यह गा एक एक वर्ड बिल्कुल clear मैं करनेगी कोशिस कर रहा हूँ यहाँ पे आपको where means expenditure आपको मिल गया 33 अपोन में 2 और इसके where के और 1991 के lab के बीच में ratio बताना है तो 1991 का lab ओट देख लेते हैं क्या है तो दोस्तो 1991 में आपका lab था 42 degree ठीक है तो इसके बीच में और 1997 का जो आपका where है उसके बीच में आपको ratio बताना है तो यह आपका हो जाएगा देखे 1991 में आपका 42 degree lab है तो यह आपने lab इस साइड में लिख लिए 1997 में आपका व्या कितना है 33 बटे 2 या आपने व्या लिख लिख लिया यानि कि आपका expenditure ठीक है तो इनका हम ले लेंगे LCM 2 ठीक है तो कितना हो जगा 84 और इधर यह आपका 33 रहेगा तो यह आपका ratio आगया 84 इंटो 33 अब किसी common number से कट हो सकते हैं हाँ बिल्कुल हो सकते हैं यह हो सकते हैं आपका 3 से तो 3 से इसको कट करेंगे यह जाएगा 11 बार और इसको कट करेंगे 28 पर टाइम तो आपका ratio क्या बन गया 28 इस्टू 11 इस दी आंसर C होगा क्यों होगा क्योंकि आप पहले 1991 का पूछा गया था 1991 में अरजित लाब और सेकिंड नंबर पर आपका 1997 में आपका वे ठीक है यानि कि expenditure तो आपको C वाला right answer लगाना है ना कि A वाला क्योंकि पहले 1991 है और फिर 1997 है तो इसी sequence में आपको ratio भी निकालना है तो इन चीजों से भी आपको ध्यान में रखते हैं कोशन करने के बाद में आप ये छोटी सी गलती कर सकते हैं तो कि पूरे के पूरे कोशन को गलत कर सकते हैं ठीक है चली कोशन नमर 3 आपके क्या बोला है जिस वर्स में लाब दिये गए सभी वर्सों में अरजित लाबों के ओसत के निकटतम है वह है तो देख लेते हैं तो सबसे पहले तो ओसत लाब हम निकाल लेंगे ओसत लाब क्या होता है थीन सो साथ डिग्री आपका टोटल लाब है ठीक है और इसको आप साथ से बाग कर देंगे कि इसमें जो साथ वर्सों का लाब है यह थीन सो साथ डिग्री तो ओसत लाब कितना आ जाएगा तो आपका 51.42 यानि कि हम एप्रोक्स ले लेते हैं तो यह 51 डिग्री आ जाएगा आप पूछा है कि 51 यानि कि ओसत लाब के बराबर है इक्वल नहीं बराबर है मतलब कि नजदीक है नजदीक सोरी इक्वल बराबर तो एकी बात हो जाएगी नजदीक है तो नजदीक देख लेते कौन सा है तो आप इनमें easily find out कर सकते हैं कि 51 डिग्री के इक्वल यहाँ पर कौन सा हो सकता है तो 51 डिग्री के इक्वल यहाँ पर आपका निकटतम यहाँ पर 54 डिग्री होगा और कोई नहीं होगा ठीक है तो आप easily find out कर सकते हैं क्योंकि 60, 66 बड़े हो जाएंगे 42, 42 और 24 आपके ये छोटे हो जाएंगे सबसे निकटतम आपका 54 ही बैठ रहा है तो आपका ये हो जगा 90, 95 तो राइट आंसर आपका हो जगा 90, 95 यानि कि option B is the right answer तो आसे करता हूं कि देखे बहुत ही अच्छे कोशन थे और इसमें मान लीजिए चार कोशन उपर और तीन ये कितने हों के साथ कोशन तो साथ कोशन अगर आपको इस तरीके के मिल जाते हैं तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है एक कोशन तो आ सकते है भई ठीक है अपने सभी दोस्तों को भी share करिएगा क्योंकि D.I.E. chapter पे कोई भी ध्यान नहीं देता है और फिर जब ये आ जाता है तो छोड़ के आना पड़ता है बड़ा दूख होता है क्योंकि कोई बताता नहीं कि D.I.E. chapter से भी कोशन आ सकते है और मैंने बहुत ही अच्छे लेवल के करा दी है कहीं बार तो बहुत इजी-जी से भी पूछ ले जाते है तो आपको एक concept पता चल गया होगा कि इस तरीके कोशन आपके exam में आ सकते है तो आसा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज आप मुझे लाइक करके और नीचे comment box में comment करके बताएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और ये दोनों कोशन आपको समझ में आए या नहीं आए ठीक है दोस्तो डियाई चेप्टर में आपको सारे अगर चेप्टर आते हैं जैसे profit and loss हो गया time and work हो गया अगर ये सारे चेप्टर आपके clear है तो डियाई बिलुकुली भी hard chapter नहीं होता है कई बार आपका profit and loss और discount से later question आ जाते है तो वस्तू का क्रे मुल्य यानि की selling price ग्याद करिए तो यहां पर आप कैसे करते हैं अंकित मुल्य का मतलब होता है MRP और जो discount दिया जाता है वो अंकित मुल्य यानि की MRP पर ही दिया जाता है हमेशा इस चीज़ का ध्यान लखेगा तो MRP उसकी 1400 रुपे है discount यहां पर 20% दिया गया है और selling price पूछी गई है तो बहुत ही simple question है अगर आपका DI का question आता है तो इसी तरीके का आपका question बनेगा 100% क्योंकि SSC Sejal में भी अगर question आते है ना DI के उसमें भी आपके इसी तरीके question पूछ ले जाते है ठीक है कोई ज़्यादा hard और ज़्यादा easy भी question नहीं आएंगे तो यहां पर 1400 का आपका 20% निकालना है कितना हो जाएगा 280 तो यह 280 आपको discount देना है किस पर देना है यह 1400 पर देना है तो 1400 में से हम 280 minus करेंगे यह अब देखी यह question बहुत अच्छा है और इस तरीके आपका direct question भी आ सकता है इसको देख लेते हैं एक वस्तू का अंकित मुल्य 500 रुपे है यानि कि MRP आपकी 500 रुपे है उस पर 10% की छूट देकर भी 20% लाब कमाता है ठीक है वस्तू कितने में खरीदी अब ध्यान से सुनिएगा step 1 इसमें हम रखते हैं 500 रुपे पे 10% की छूट दीजी क्योंकि जो छूट दी जाती है वो MRP पर दी जाती है अंकित मुल्य पर दी जाती है और अंकित मुल्य इसमें 500 है तो 500 का 10% निकाला आपने कितना गया 50 ये आपको ने छूट दी और इस छूट देने के बाद भी 20% लाब कमाया जा रहा है तो इसका मतलब क्या होगा कि ये 50 आप 500 में से 50 माइनस करेंगे तो बचा कितना 450 ये 450 जो है आपको देखी में profit include है वो कितना 20% तो जो ये value है ये किसके equal हो जाएगी 120% के equal हो जाएगी बट हमें क्या चीजिए CP खरीदी कितने में थी CP हमें निकालने है CP हमारा होता है cost price होती हमारी crab मुल्य हमारा जो होता है वो 100% के equal होता है तो 450 को आप 12 से भाग करेंगे 120 से भाग करेंगे और multiply 100 से कर देंगे ठीक है क्योंकि हमें 100% की value निकालने है तो 0 से 0 कट जाएगी ठीक है और यहाँ पर आप कट कर देंगे इसको 2 से ठीक है 2 से इसको कट करेंगे 6 टाइम जाएगा और यह जाएगा 50 टाइम और फिर इसको 2 से कट करेंगे 3 टाइम जाएगा और यह जाएगा आपका 25 टाइम ठीक है और 3 से इसको कट करेंगे 15 टाइम तो आपका नीचे कुछ नहीं बचाया उपर बचा 15 और 25 इन दोनों की multiply कर दीजे तो आपका CP निकल के आ जाएगा तो CP क्या हो जाएगा भई आपका 375 यही आपका right answer हो जाएगा तो आशा करता हूँ कि आपको यह पूरी वीडियो समझ में आयोगी और जो मैंने अच्छे से आपको समझाने की कोसिस किया हूँ आपको पूरा अच्छे समझ में आया होगा अगर समझ में आया तो प्लीज थोड़ा सा motivate करिये वीडियो को like करके अपने सभी दोस्तों के साथ में share करके अगर आपको PDF डाउनलोड करनी है इसकी तो नीचे description box में telegram का link दे रखा है उसको join करके वहाँ से इसकी PDF भी डाउनलोड कर सकते है और other videos की भी PDF वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते है अगर आप मुझे follow करना चाहते है instagram पे तो instagram पे आपको search करना है sora malik s-a-u-r-a-b-h-m-a-l-i-k ठीक है और यहाँ पे आपको सब कुछ सब का reply करूँगा जो भी मुझे message करेगा यहाँ पे मैं सब के reply करूँगा क्योंकि एक मेरा topic study का instagram और यह मेरा personal है personal पे जो भी मुझे message करेगा क्योंकि सब जंगे message आएंगे तो थोड़ा-थोड़ा समझ में आ जकता है अब वहाँ पे जारों में message हो रखे हैं वो मैं read नहीं कर पा रहा हूँ ठीक है तो अगर किसी का important कोई message को information आपको देनी है या फिर कुछ पूछना है तो आप मुझे हाँ पे सवरा मलिक 17 के last में आपको लिखना है यहाँ पे जाके follow कर लिजेगा instagram पर वहाँ पे message करेगा मैं आपका definitely reply करूँगा तो आशा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको समझ में आगए होगी आपने like कर दियोगा share कर दियोगा अगर नहीं किया तो कर दीजेगा वीडियो को देखने लिए बहुत बहुत धिन्यवाद आपका दिन सुब हो